हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का इंजीनियर्स अड्डा के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर। मेरा नाम है प्रमोद और मैं लेकर आ चुका हूं आप लोगों के लिए एक शानदार सेशन। और ये सेशन आप लोगों के लिए इसलिए भी ज़रूरी है ना, क्योंकि बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनको कन्फ्यूजन है कि सर RRB JE प्रीफर करें कि ssc je, या दोनों की एक साथ किस तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं। क्योंकि कभी ऐसे बच्चे होते हैं ना जो यार एकदम आरआरबी में लगे हैं, ssc पे ध्यान ही नहीं दे रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि यार साथ में ही जब दोनों तैयारियां हो सकती हैं तो क्यों ऐसा करें कि एक को स्किप करें और एक में पढ़ाई करें। तो मेरे भाई ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो सेशन में बने रहिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो आप एक बार वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा अगर नए हैं। दोनों की एक साथ तैयारी कैसे हो सकती है, एक बड़ा क्वेश्चन है यहाँ पर। देखिए पहले मैं आपको क्या बता देता हूँ, syllabus इसका बता देता हूँ, ठीक ना, कि दोनों के syllabus में क्या similarities हैं, फिर इसके बाद आपको आपसे बात करता हूँ। अगर सबसे पहले मैं टेक्निकल की बात करता हूँ तो यहाँ पर सिविल इंजीनियरिंग ssc की अगर बात करें, बिल्डिंग मटेरियल हो गया, एस्टिमेशन कॉस्टिंग हो गया, यहाँ पर जितना भी टेक्निकल का syllabus होगा, केवल RRB JE में केवल दो तीन ऐसे सब्जेक्ट हैं जो एक्स्ट्रा आपको करना है। जो जो सब्जेक्ट एक्स्ट्रा करने होंगे मैं आपको बता दूंगा, ठीक। यहाँ पर पूरा का पूरा अंदर का और इसके पूरे चैप्टर के सब कुछ सेम होगा। और इसके बाद सर्वेइंग हो गया, हाइड्रोलिक्स हो गया, पार्ट ए में सॉइल मैकेनिक्स पूरा आता है भाई, इसमें कोई भी चीज़ नहीं है कि नहीं आएगा। इरिगेशन भी आपका वही चीज़ हो गया। ट्रांसपोर्टेशन, इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग, ट्रांसपोर्टेशन में आपका हाईवे और रेलवे दोनों आ जाता है, हाईवे और रेलवे दोनों आ जाता है, ठीक ना। आगे बात किया जाए theory of structure, theory of structure में यहाँ पर आपका वो आप देखिए, जब आप पढ़ रहे होते हैं बीटेक तो वहाँ पर सोम अलग एक चीज़ होती है और थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर एक अलग चीज़ होती है, लेकिन यहाँ पर थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर में दोनों चीज़ें नियर अबाउट आ जाती है। अगली बात ध्यान दीजिएगा, जो भी न्यू लर्नर है ना उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। Concrete technology, RCC design, steel, ये आपका तो था आपका ssc का। अब आरआरबी का syllabus की बात कर लेते हैं। यहाँ पर क्या होगा आपका सीबीटी वन और सीबीटी टू, वहाँ पर भी दोनों चीज़ें होंगी। यहाँ पर आपको एक्स्ट्रा क्या पढ़ना है अभी आगे बात करते हैं। यहाँ पर बेसिक इन्वायरमेंट, ये भी आपको इन्वायरमेंट के अंदर पूरा का पूरा चीज़ पढ़ाया जाता है कि टाइप ऑफ पॉल्यूशन क्या होगा, वेस्ट मैनेजमेंट क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग क्या होगा, एसिड रेन क्या होगा, ओजोन डिप्लेशन क्या होगा, बेसिक ऑफ इन्वायरमेंट क्या होगा, पॉल्यूशन कंट्रोल स्ट्रेटजी क्या होगा। आगे RRB JE syllabus पे अगर बात करते हैं, यहाँ पर सिविल के देखिएगा, अभी वहाँ पर यहाँ इंजीनियरिंग मैकेनिक्स जैसे आप देख रहे हैं ना, this is a part of SOM, ये क्या है, सोम का पार्ट है। बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन आपको पढ़ाता हूं मैं, बिल्डिंग मटेरियल पढ़ाता हूं, construction of sub structure, construction of super structure, building finishes, यार ये एक्स्ट्रा चीजें दे दी गई हैं। ये इन चीज़ों में जैसे डोर और विंडो तो आपको पढ़ाया जाता है, इस तरीके से जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं ना सारा कुछ यहाँ पर कवर किया जाता है। आगे building maintenance, building drawing, concrete technology, concrete technology पढ़ाया जाता है। यहाँ पर एक वर्ड आपको मिलेगा बिल्डिंग ड्राइंग, ये नहीं, ये आपको अलग से एक सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, याद रखिएगा। आगे अगर बात किया जाए सर्वेइंग हो गया, कंप्यूटर डिजाइन हो गया, हाइड्रोलिक मशीन हो गया, theory of structure, concrete technology, steel structure हो गया, हाईवे इंजीनियरिंग हो गया, इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग हो गया, एस्टिमेशन कॉस्टिंग हो गया। और आगे बात किया जाए तो इतना आपका दोनों का syllabus था। ये बात रही टेक्निकल की, मतलब ये है कि टेक्निकल में आप यहाँ पर केवल दो सब्जेक्ट आपको करना है, एक आपको कैड एक्स्ट्रा करना है, दूसरा आपको कैड के साथ साथ यहाँ पर एक और सब्जेक्ट है आपका जो करना है, ये कैड हो गया आपका एक्स्ट्रा सब्जेक्ट। कैड के बाद आपको बिल्डिंग ड्राइंग, बिल्डिंग ड्राइंग, ये दो चीज़ें आपको एक्स्ट्रा करनी है बस टेक्निकल पोर्शन में। अब नॉन टेक्निकल पोर्शन में आ जाइए। नॉन टेक्निकल पोर्शन में अगर मैं आपसे बात करता हूँ, नॉन टेक्निकल पोर्शन में आने के पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप ऐसा ही पढ़ना चाहते हैं कि दोनों syllabus एक साथ कवर हो जाए तो आपको कहाँ जाना है ये पहले बता दूं मैं। ये जैसे आप अड्डा 24/7 का ऐप को डाउनलोड करेंगे ना, ऐप को डाउनलोड करने के साथ वहाँ पर आप AE JE सेगमेंट में जाएंगे तो ये आपको दिख जाएगा। Rrb JE अगर सर्च करेंगे तो ये शंखनाद बैच है, ये आपका Rrb JE special के लिए है। यहाँ पर सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों मिलने वाले हैं। ये आपको दिख रहा होगा पच्चीस सौ रुपये का। आप चाहें तो पच्चीस सौ में भी इनरोल कर सकते हैं और आप चाहें तो वाई फाइव सेवन नाइन जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे दो हज़ार निन्यानवे रुपये का पड़ेगा। ऐप को डाउनलोड करेंगे तो आपको कितने का पड़ जाएगा, करीब करीब दो हज़ार का। और वैलिडिटी देख लीजिए कब तक है इसकी, दो साल की। स्टार्ट कब से हुआ है, कल से हुआ है, पाँच तारीख से। ओके, आगे चलते हैं। आगे यहाँ पर एक महापैक दिख रहा होगा, अगर आप दोनों की तैयारी साथ में करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। बत्तीस सौ निन्यानवे का दिख रहा है, आप चाहें तो आप इतने में भी इनरोल कर सकते हैं और आप चाहें तो ये coupon code Y five seven nine लगाकर यहाँ पर करीब करीब पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट पा सकते हैं, सत्ताईस सौ इकहत्तर रुपये का, ठीक ना। सत्ताईस मंथ इसकी वैलिडिटी होगी, याद रखिएगा। यहाँ से दोनों बैच आपके कवर हो जाएंगे। यहाँ मैं आपको बताने वाला हूँ कि दोनों में कैसे क्या similarities हैं। देखिए, अगर मैं यहाँ पर Rrb JE लिखता हूँ, Rrb JE, इधर SSC JE, SSC JE, technical तो दोनों में बस यहाँ दो सब्जेक्ट एक्स्ट्रा है, दो सब्जेक्ट क्या है यहाँ पर एक्स्ट्रा है टेक्निकल में, ठीक है ना, किसमें, टेक्निकल में। और यहाँ पर बात किया जाए, आपको पढ़ना है कंप्यूटर, कंप्यूटर के बाद आपको पढ़ना है मैथ, कंप्यूटर हो गया, मैथ हो गया। अब देखिए similarities की अगर बात किया जाए दोनों में, टेक्निकल पूरा है, रीजनिंग आपको पढ़नी है, हाँ सर, और जीएस आपको पढ़नी है, साइंस आपको पढ़नी है, ये सब कुछ आपको पढ़ना है, ये पूरा पोर्शन आपको पढ़ना था। यहाँ पर आपको एक कंप्यूटर पढ़ना होगा और सिविल वालों के लिए, सिविल वालों के लिए सबसे बढ़िया है, यहाँ पर इन्वायरमेंट पढ़ना ही नहीं है, वो हम पढ़ा देते हैं। ये दो सब्जेक्ट एक्स्ट्रा है, अरे ये दो सब्जेक्ट नहीं भी पढ़ेंगे तब भी काम चल जाएगा। दस दस पेज की नोट नोट्स हैं, अगर वो आप एक बार देख लोगे ना तब भी आपका कल्याण हो जाएगा। तो ये दोनों सब्जेक्ट को अगर मैं निगलेक्ट मान लेता हूँ, कंप्यूटर और मैथ आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, कंप्यूटर और मैथ दोनों बहुत आसानी से कर सकते हैं। कंप्यूटर क्या पतली बुक आती है, या यहाँ पर भी क्लासेज स्टार्ट हो गई हैं, कल से स्टार्ट हुई हैं, भाई पच्चीस घंटे में कंप्यूटर आपका पूरा हो जाएगा। मैथ की बात आती है तो रीजनिंग आपको आती है, और आप बीटेक वाले हैं यार, बीटेक और डिप्लोमा वाले हैं, मैथ वैथ तो आप तुरंत समझते हैं। बीटेक करने से ही एक तो फ़ायदा होता है, चीज़ें समझने की पावर बढ़ जाती है। ओके, मैथ भी आपको हो जाएगा, कंप्यूटर भी आपका क्लियरली हो जाएगा, दोनों चीज़। तो आपके पास यही दोनों चीज़ें एक्स्ट्रा में थी। ओके, तो ये दोनों चीज़ें आप कर सकते हैं। ये तो इस तरीके से आपका ये पूरा एक साथ में सबका तैयारी करना है। टेक, रीजनिंग, जीएस, साइंस, ये सबका पढ़ना है, केवल यही चार चीज़ें हैं जो आपको एक्स्ट्रा पढ़ना है। अभी आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं और बाकी ये दोनों चीज़ें ऐड करते हुए पढ़ते जाते हैं। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आएगा, सर क्या एक साथ तैयारी करें? बिल्कुल, आप ना अभी से टेक प्लस नॉन टेक, ये है कि नॉन टेक्निकल पे ज़्यादा फोकस करिए। रीजनिंग में क्या चाहिए? प्रैक्टिस चाहिए आपको, मैथ में प्रैक्टिस चाहिए, ट्रिक्स चाहिए तो क्लास में मिल जाएगी आपको। और टेक भी आप डेली ना एटलीस्ट दो सब्जेक्ट लेके चलें। क्यों? क्योंकि जब आपका फर्स्ट पेपर होगा तो फर्स्ट पेपर से सेकंड पेपर के बीच में केवल एक से दो मंथ का ही टाइम मिलेगा और तब ये आसान नहीं होगा कि आप ये कवर कर सकें। यहाँ पर मैथ और मैथ ये सारा कुछ अच्छे से पढ़िएगा, जीएस वगैरह, क्योंकि यहाँ पर भी पचास नंबर की आएगी सेकंड पेपर में। आरआरबी की बात कर रहा हूँ। एसएससी जो सेकंड पेपर होगा वो प्योर टेक्निकल होगा, या अभी आप प्योर टेक, अभी आप जिनका सीबीटी टू होगा वो कह रहे होंगे सर किस तरीके से करें, तो आप भाई टेक्निकल पे फोकस करो, बाकी देख लेंगे, ठीक है ना, बाद में। तो आई होप अभी आप लोगों को समझ में आ गया होगा सारा कुछ, और आप लोगों के लिए बैच है, जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी मिलते हैं आपसे, तब तक अपना ध्यान रखिए। Okay, bye bye, love you, thank you and जय हिंद साथियों, ठीक ना दोस्तों।